हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Prem Shukla, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जो अभी आप स्क्रीन पर नियॉन टेक्स्ट लोगो देख रहे हैं, अगर आप अपने YouTube चैनल के लिए इस तरह का लोगो क्रिएट करना चाहते हैं या आप भी इस तरह का अपने नेम के लिए बनाना चाहते हैं तो Pixellab को हम इसका यूज़ करेंगे इसको बनाने के लिए। तो उसके लिए सबसे पहले आपके फ़ोन में Pixellab ऐप का होना ज़रूरी है। तो Pixellab डाउनलोड करने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको ये जो फोर्थ वाला ऑप्शन दिख रहा है बैकग्राउंड का, ये है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कलर पर क्लिक करना है और अभी ये ग्रेडियंट पर सेलेक्ट रहेगा तो आपको इसको इसको कलर पे करना है और इसका कलर आपको ब्लैक ही रखना है और कोई कलर नहीं होना चाहिए, नहीं तो नहीं बनेगा। तो इसका कलर हम ब्लैक कर दे रहे हैं। ब्लैक करने के बाद अब आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इमेज साइज़ में जाना है और यहाँ पर आपको इमेज साइज़ इसका जो भी आप रखना चाहते हो आपको रख देना है। तो मैंने यहाँ पर यूट्यूब थंबनेल रखा है, उसके बाद ओके कर देना है। अब इसके बाद आपको यहाँ पर जो न्यू टेक्स्ट लिखा हुआ है आपको यहाँ से एडिट पर क्लिक करना है और ये जो न्यू टेक्स्ट है आपको अपने YouTube चैनल का फर्स्ट अल्फ़ाबेट या अपने नेम का फर्स्ट अल्फ़ाबेट जो भी आप लिखना चाहते हो आपको लिख देना है। तो मैं यहाँ पर पी लिखा हुआ हूँ। उसके बाद नीचे की तरफ आपको जाना है और यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट का ऑप्शन दिखेगा, आपको इसमें जाना है। फिर आपको माई फ़ॉन्ट में जाना है और नीचे की तरफ मैं यहाँ पर एक फ़ॉन्ट का यूज़ कर रहा हूँ जिसका नाम है रॉकेट राइंडर। इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। तो इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको बड़ा कर लेना है या आप जो भी फ़ॉन्ट चाहते हो आपको वही सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद रिलेटिव पोजीशन में जाकर मैं इसको बीच में कर लेता हूँ। फिर पोजीशन में जाकर मैं इसको थोड़ा सा और ऊपर कर देता हूँ, अच्छे से एडजस्ट करना है हमको इसको। तो अब इतना करने के बाद आपको यहाँ पर कलर वाले ऑप्शन में जाना है और इसका कलर में आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और इसका कलर आपको ट्रांसपेरेंट कर देना है। तो ये जो थर्ड वाला है इसको आप एकदम लेफ़्ट साइड में लेकर आ जाओगे तो ये आपका ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। तो अब आप लोग देख सकते हो कि ये ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब हमारा टेक्स्ट दिख ही नहीं रहा है कि हमने क्या लिखा है। फिर आपको नीचे की तरफ स्ट्रोक का ऑप्शन दिखेगा, आपको इसको अनेबल्ड कर देना है और इसका कलर आपको यहाँ पर प्लस के आइकन पर पहले स्ट्रोक विड्थ आपको फाइव कर लेना है थोड़ा सा। उसके बाद आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और इसका ये यहाँ पर आपको लेकर आना है बीच वाला। उसके बाद ये फर्स्ट वाला आपको इधर लेकर आना है। तो हमको यहाँ से स्काई ब्लू कलर लेना है।
जो कलर मैं ले रहा हूँ इस तरह का ही आपको भी लेना है। तो आप ये इसके लिए ऊपर वाला ये जो नंबर दिख रहा है आपको, आप इसको नोट कर सकते हो, यही नंबर होना चाहिए या इसके आसपास ही होना चाहिए। उसके बाद ओके कर देना है। तो इस कलर को ही हम यूज़ करेंगे। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। तो अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ पर शैडो वाले ऑप्शन में जाना है और आपको इसको अनेबल्ड कर देना है और इसका कलर अभी आपको स्काई ब्लू ही रखना है। अब आपको जो भी कलर रखना है सबका कलर आपको स्काई ब्लू ही रखना है। फिर आपको इनर शैडो में जाना है, इसको भी आपको अनेबल्ड कर देना है और इसका भी कलर आपको स्काई ब्लू रखना है और ब्लर रेडियस आपको इसका थ्री से फाइव कर देना है। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। तो अब ये इतना हो गया। अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ पर एक न्यू टेक्स्ट ऐड करना है। तो पहले लेयर में जाकर आपको इसको लॉक कर देना है। तो अब ये इधर उधर नहीं होगा। तो अब यहाँ पर आपको कहीं भी बैकग्राउंड में क्लिक करना है। उसके बाद आपको प्लस टेक्स्ट पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर एडिट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने यूट्यूब चैनल का नेम या जो भी आप राइट करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पर प्रेम ही राइट कर रहा हूँ, अपना नेम ही मैं यहाँ पर राइट कर दे रहा हूँ। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है। तो अब इतना करने के बाद आपको इसको नीचे की तरफ लेकर जाना है। यहाँ पर रिलेटिव पोजीशन में जाकर मैं पहले इसको बीच में कर लेता हूँ, फिर पोजीशन में जाकर मैं इसको नीचे की तरफ लेकर जाता हूँ इस तरीके से। तो आपको भी एकदम ऐसे ही करना है, एकदम बीच में ही होना चाहिए आपका टेक्स्ट। उसके बाद आपको इसका फ़ॉन्ट चेंज करना है। तो आप इसका फ़ॉन्ट कोई भी रख सकते हो, लेकिन मैंने जिस फ़ॉन्ट को यूज़ किया है मैं इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो मैं यही आगराइजिंग मैस्क फ़ॉन्ट यूज़ कर रहा हूँ। तो इसको यूज़ करने के बाद आपको ओके कर देना है। फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा, आपको देख लेना है। तो एक ऑप्शन दिखेगा स्पेसिंग का, आपको स्पेसिंग वाले ऑप्शन में जाना है और स्पेसिंग इसका आपको इंक्रीज़ कर देना है अपने हिसाब से, आप जितना रखना चाहते हो। तो अब आपका इतना हो जाने के बाद रिलेटिव पोजीशन में जाकर अब इसको आपको दोबारा से बीच में कर लेना है। फिर आपको यहाँ लेयर में जाकर इसको अनलॉक कर देते हैं हम और इसको हम इसकी पोजीशन को और एडजस्ट कर लेते हैं। तो ये तो बीच में ही है, ठीक है। अब नीचे वाले पर क्लिक करते हैं और इसमें आपको कलर में जाना है और इसका भी कलर आपको स्काई ब्लू ही रखना है। तो स्काई ब्लू इसका कलर कर देते हैं। उसके बाद टिक पर क्लिक कर देते हैं। तो अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ पर कहीं भी बैकग्राउंड में एक बार आपको क्लिक कर देना है। तो बैकग्राउंड में क्लिक करने के बाद ये जो सेलेक्ट था वो हट जाएगा। फिर आपको यहाँ स्टिकर्स में जाना है और आपको टिक पर क्लिक नहीं करना है, आपको कहीं भी बैकग्राउंड में क्लिक करना है तो ये ऐड हो जाएगा स्टिकर। इसको आपको ऐड हो जाने के बाद इसको इस तरह से इंक्रीज़ कर देना है तो ये लाइट की तरह इसमें दिखेगा। उसके बाद आपको कलर में जाना है और इसका कलर आपको अनेबल्ड कर देना है। तो इसका भी कलर आपको स्काई ब्लू ही रखना है। तो अब ये ऐसा लग रहा है कि ये लाइट हो रहा है तो इसको आपको अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। इसको आपको दो बनाना है तो एक हमने एडजस्ट कर लिया, आपको इसको कॉपी कर लेना है और इसको भी हम कॉर्नर में रख देते हैं क्योंकि अभी थोड़ी देर में इसका काम लगेगा। तो और सबको पहले हम लॉक कर देते हैं जिससे और सब जितने हमने एडजस्ट किए हैं वो इधर उधर ना हो। सिर्फ एक ही अनलॉक रखना है जो इधर हमने कॉर्नर में रखा था। उसके बाद आपको इसको इस तरीके से पतला सा कर लेना है, तो मैं इसको थोड़ा पतला कर लेता हूँ। उसके बाद ये जो नीचे हमने नेम लिखा हुआ है आपको इसके ऊपर रख देना है, तो ऐसा लगेगा कि इसमें भी लाइट है। तो आपको इसको इस तरीके से छोटा कर देना है। तो यहाँ पर हम छोटा कर देते हैं। छोटा करने के बाद अब आपको लेयर वाले ऑप्शन में जाकर इसको भी लॉक कर देना है। तो अब लॉक करने के बाद आपको यहाँ पर शेप्स वाले ऑप्शन में जाना है। आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर शेप्स वाले ऑप्शन में जाना है और इसको आपको इस तरह से पतला कर देना है और इसको बगल-बगल से आपको इसकी साइज़ को इंक्रीज़ कर देनी है, जैसे मैं करके दिखा रहा हूँ आपको। तो इतना करने के बाद आपको यहाँ कलर में इसका आपको स्काई ब्लू ही कर देना है। सबका कलर अब आपको स्काई ब्लू ही रखना है। अब इतना करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से थोड़ा सा इसको हम तिरछा कर देंगे। उसके बाद इस तरीके से हम इसको एडजस्ट कर लेंगे ऊपर की तरफ। अब इसको करने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ जाना है। इसको कॉपी कर लेते हैं पहले, तो इसको हमको दो दो करना है, तो नीचे की तरफ इसको ऐसे आपको एडजस्ट कर लेना है। तो ये अब दोनों हमारे एडजस्ट हो गए। एडजस्ट हो जाने के बाद अब आपको किसी एक को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ वही प्रोसेस करना है कि आपको साइडों में जाना है, साइडों को आपको अनेबल्ड कर देना है और इसका कलर आपको वही स्काई ब्लू रखना है। फिर आपको इनर साइडों में जाना है, इसको भी आपको अनेबल्ड कर देना है और इसका भी कलर आपको स्काई ब्लू ही रखना है। अब इसी तरह आपको ये जो सेकंड वाला जो आपने कॉपी किया था आपको इसको सेलेक्ट करना है और यही प्रोसेस आपको इसमें भी करना है कि शैडो अनेबल करके स्काई ब्लू कलर और इनर शैडो भी अनेबल करके स्काई ब्लू कलर कर देना है। तो अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ पर जो आपने पिछली बार स्टिकर जिस तरह से ऐड किया था उसी तरह से आपको फिर से करना है। तो यहाँ पर आपको कहीं भी बैकग्राउंड पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर स्टिकर्स का ऑप्शन आपको दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और आपको टिक पर क्लिक नहीं करना है। अगर आप टिक पर, पर क्लिक करोगे तो इस तरीके से ये इरेज हो जाएगा। तो आप कहीं भी बैकग्राउंड में इसको सेलेक्ट करने के बाद क्लिक कर दोगे तो ये इरेज नहीं होगा। उसके बाद ये हो जाने के बाद आपको इसका कलर इनेबल करना है और स्काई ब्लू कर देना है। उसके बाद आपको इसको इस तरीके से इंक्रीज़ करना है और इसके लंबाई को हम इंक्रीज़ कर दिए, इसका विड्थ हम थोड़ा सा घटा देते हैं और इस तरह से इसको तिरछा करना है आपको, जैसे आपने उस शेप को किया था। उसके बाद आपको अच्छे से जिससे उसी के बराबर में रहे। आपको इसको ऐसा बनाना है। तो उसके बाद इतना कर लेने के बाद आपको इसको एकदम अच्छे से ही एडजस्ट करना है और ऐसा इसको लगाने के बाद ऐसा लगेगा कि इसमें भी लाइट जल रही है, तो इसको हम ऐसे इंक्रीज़ कर देते हैं। उसके बाद आपको इस तरह से इसमें सेट कर देना है। तो इसमें सेट हो गया। अब आपको इसको कॉपी करना है और ये नीचे वाले में भी आपको इस तरह से सेट कर देना है। तो हम इसको थोड़ा ऊपर ही रखते हैं, ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इतना हो गया आपका। अब ये आपका पूरा क्रिएट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर सेव वाले आइकन पर क्लिक करना है जो ऊपर की तरफ दिख रहा है। यहाँ पर आपको सेव एज इमेज पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डायमेंशंस कस्टम है, आपको इसको अल्ट्रा कर देना है और सेव टू गैलरी पर आपको क्लिक कर देना है। तो अब ये आपके गैलरी में सेव हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.